नमश्कार, तो कंगना रनोत जब से पॉलिटिक्स के अंदर एंटर कर चुकी है, कंगना रनोत का बयान आपने कई बार सुना होगा, कि मेरे पास पॉलिटिक्स के बहुत ओफरात है, बट मैं वहाँ नहीं जाना चाहती हूँ, ऐसे बयान कंगना रनोत ने काफी बार दी है, और आज कंगना रनोत की तेजस फिल्म रिलीज होई है, और फिल्म क्रिटिक के आर के ने भाई, इसके लिए सबसे पहले ऐसा का है, वाउ, वाट अ ब्रिलियंट कोमेडी फिल्म तेजस, इस राम मंदिर बन भी चुका, उपन भी हो चुका, और टेररिस्ट बोम बलास्ट क करने के लिए आ भी गए, कंगना ने तेजस से मिसाइल मार कर सब को खतम भी कर दिया, जैहो मतलब कुछ भी, यानि कि कुल मे लाकर तेजस को फिल्म क्रिटिक क्यार के ने इतना अच्छा नहीं बताया है, और अस्वनी कुमार जो की बहुत बड़े फिल्म क्रिटिक है, उन पता होगा, कंगना रनोत की फिल्म बेशक इतनी अच्छी नहीं जा पाती, फ्लोप जा रही है, पर लेकिन कंगना रनोत की एक्टिंग की तो सब तारीफ करते हैं, लेकिन जो फिल्म है तेजस, इसमें कंगना रनोत की एक्टिंग को भी अच्छा नहीं बड़ाया गया है, इसी के साथ भाई अस्वनी कुमार ने आप देख सकते हैं मुवी को गुल एक स्टार दिया है औराले अस्वनी कुमार ऐसा लिखते हैं कोस्ट्यूम और लुक डिजाइनर भी दो स्पून है फिनाले आदम घाती मिसन के लिए सुरवाती बचाओ मिसन सभी कारिवाई के बज़ए सिर्फ उपाओ डायलोग बाजी है यह बकवास है निश्चित रूप से RSVP मुवीज पर एक काला दबबा है RSVP मुवी जो है वह एक फिल्म प्रोडॉक्शन है जिसने भाई प्रोड्यूस कर रहा है तेजस मुवी को और तो और भाई अब कलेक्शन देखें पहले दिन का कलेक्शन बताए तो सेखनिल की रिपोर्ट के मुथाबिक तेजस पहले दिन सिर्फ 75 लाग का बिजनस कर सकती है यह ABP न्यूस का आर्टिकल देखे आप और कंगना की यह फिल्म इंडिया में करीब 1300 स्क्रीन्स पर रिलीज हुई है ऐसी रिपोर्ट्स है कि व प्रणी आफ्टर नाइट नाइट में तो जाकर जीरो परचैन दिखा रखा एब भाई इस मुवी के बारे में आपकी क्या राय है क्या मुवी विकेंड पर कुछ अर्ण कर सकती है क्योंकि जिसे एसाफ से चल रही है कुछ कह नहीं सकती है फिल्म हीट ना होने का यह भी का कि मैंट के माददम से जरूर सेयर करें वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें